Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर की, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर, ठीक है। Objective type question answer unit आपका फर्स्ट है, ठीक है। फर्स्ट यूनिट में जितने भी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर हैं उनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे, इनके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। इनमें से आपको एक छांटना है कौन सा आपका सही होगा, ठीक है। जितने आप कर सकते हैं, ठीक है। आपको काउंटिंग करना है कि इनमें से कितने आपने सही कर दिए हैं, ठीक है। मेरे साथ साथ करना, ठीक है। कुछ समय दूंगा जिसमें आपको क्या करना है, एक ऑप्शन छांटना है जो इनमें से सही होगा, ठीक है। और देखना है लास्ट में कि आपने कितने सही किए हैं, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। चलिए, पहला है भारतीय ब्रायोलॉजी के जनक कौन है, ठीक है। भारतीय ब्रायोलॉजी के जनक कौन है, ठीक है। तो आप आंसर करिए। पहला आंसर क्या है, M O M O P Iyengar. दूसरा है आपका आर एन सिंह, थर्ड है आपका R S R Kashyap, fourth आपका है के सी मेहता, ठीक है। तो इनमें से कौन सा आंसर ठीक है आपको लगाना है, ठीक है। तो आंसर करिए आप, कौन सा हो जाएगा आपके हिसाब से। चलिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका सा, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका, इसका आंसर हो जाएगा सा, जो कि क्या है आर एस आर कश्यप, ठीक है। एस आर कश्यप क्या है आपके भारतीय ब्रायोलॉजी के जनक, ठीक है, या फादर ऑफ इंडियन ब्रायोलॉजी, ठीक है। कौन है आपका, एस आर कश्यप, ठीक है। सेकंड, दूसरा है ब्रायोफाइट में मादा जननांग का नाम बताइए, ठीक है। तो ब्रायोफाइट में मादा जननांग का नाम पूछ रहा है, ठीक है। तो मादा जननांग और जन नर जननांग, ठीक है, दो होते हैं। तो इसमें से आपका किससे पूछ रहा है भाई, फीमेल सेक्स ऑर्गन पूछ रहा है, ठीक है। क्या होता है ये आपको बताना है। तो फर्स्ट क्या है आपका एंथेरिडियम, ठीक है। सेकंड आपका क्या है आर्किगोनियम, और थर्ड आपका क्या है स्पोरोफाइट, ठीक है। फोर्थ आपका क्या है गैमीटोफाइट। तो इनमें से कोई एक ऐसा ऑप्शन ठीक है जो कि क्या होगा, ब्रायोफाइटा का मादा जननांग, ठीक है। ब्रायोफाइटा को हमने पढ़ा था, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में पढ़ा था, ठीक है। ये क्या होते हैं आपके बहुत छोटे छोटे पौधे होते हैं जो मोस्टली नम और छायादार स्थानों पर उगते हैं, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए क्या हो जाएगा इसका। तो अगर इसकी आंसर की बात करें ब्रायोफाइट में मादा जननांग, ठीक है, तो मादा जननांग क्या होता है ब्रायोफाइट में आपका मादा जननांग आर्किगोनियम होता है, ठीक है। आंसर बी आपका सही हो जाएगा। अगर आपने बी लगाया तो बिल्कुल सही लगाया। क्या हो जाएगा आर्किगोनियम, जो कि क्या होता है फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है, ठीक है।
और अगर हम बात करें एंथीरिडियम की, ये क्या होता है आपका? मेल, कैसा होता है? मेल सेक्स ऑर्गन होता है, ठीक है, ठीक। तो ये आपका मेल अगर पूछे तो क्या हो जाएगा? एंथीरिडियम, फीमेल पूछे तो क्या हो जाएगा? आर्किगोनियम हो जाएगा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है निम्नलिखित में से, ठीक है, निम्नलिखित में से किस समूह के, निम्नलिखित में से किस समूह के सदस्यों को वनस्पति जगत का उभयचर कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं? एम्फीबियन कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन से में से? पहला है आपका टेरिडोफाइटा, दूसरा है आपका फंजाई, एंड थर्ड है आपका स्पर्मेटो स्पर्मेटोफाइटा, एंड फोर्थ आपका है ब्रायोफाइटा, ठीक है। तो इनमें से कह रहा है किस समूह के सदस्यों को वनस्पति जगत का उभयचर कहा जाता है, मतलब क्या कहते हैं? एम्फीबियन, ठीक है, जो आपके जल और थल, ठीक है, दोनों जगह पर उग सकते हैं, उन्हें कहते हैं एम्फीबियन। तो इनमें से कौन सा आंसर हो जाएगा? थर्ड का आंसर आपने बताना है, ठीक है। थर्ड का आपका आंसर हो जाएगा द, ठीक है, क्या हो जाएगा? द ब्रायोफाइटा, ठीक है, जो मोस्टली नम और छायादार स्थानों पर उगते हैं, ठीक है। और इनमें इन होता क्या है, इनमें जड़ कॉमा तना कॉमा पत्ती, ठीक है, पत्ती, ठीक है, पौधा इन सभी भागों में विभाजित नहीं रहता है, ठीक है, जड़ तना पत्ती, ठीक है, पौधा इन सभी भागों में विभाजित नहीं रहता है, ठीक है, ब्रायोफाइटा में, ठीक है। फोर्थ कह रहा है ब्रायोफाइट्स में मुख्य सुकाय होता है, मुख्य सुकाय या थैलस, ठीक है। तो ब्रायोफाइटा का थैलस क्या होता है या सुकाय क्या होता है, ठीक है। तो ब्रायोफाइटा में मुख्य सुकाय या थैलस होता है। पहला आपका हो जाएगा थैलस, ठीक है, दूसरा आपका हो जाएगा स्पोरोफाइट, थर्ड आपका है गैमीटोफाइट, फोर्थ आपका है स्पोरो स्पोरोगोनियम। तो इनमें से एक आंसर ठीक है, वो आपको लगाना है, ठीक है। ब्रायोफाइट्स में मुख्य सुकाय होता है, ठीक है, मुख्य थैलस होता है, क्या होता है ये आपने बताना है, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा गैमीटोफाइट, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका गैमीटोफाइट, यानी कि हिस्सा, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका गैमीटोफाइट, जिसे हम युग्मकोद्भिद कहते हैं, क्या कहते हैं? युग्मकोद्भिद, ठीक है। तो क्या हो जाएगा भाई, सुकाय क्या हो जाएगा आपका युग्मकोद्भिद हो जाएगा, ठीक है। सुकाय कैसा होगा या थैलस कैसा होगा आपका युग्मकोद्भिद टाइप का होगा, ठीक है। फिफ्थ कह रहा है एंथोसिरोस की श्लेष्मीय गुहिकाओं में अधिकतर पाए जाने वाले शैवाल का नाम है, किसकी? एंथोसिरोस की श्लेष्मीय गुहिकाओं में कौन सा इनमें से ऐसा शैवाल है जो मोस्टली पाया जाता है या अधिकतर आपका पाया जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, फर्स्ट आपका है नॉस्टॉक, सेकंड आपका है क्लोरेला, थर्ड आपका है यू कार्पे एक्टोकार्पस, फोर्थ आपका है वॉलवॉक्स, ठीक है। तो इनमें से कोई ऐसा है जो एंथोसिरोस की श्लेष्मीय गुहिकाओं में पाया जाता है अधिकतर, कौन सा है वो आपको बताना है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए।
चलिए तो आंसर आपका हो जाएगा ए, ठीक है, क्या है? नॉस्टॉक, ठीक है, क्या है आपका? नॉस्टॉक, ठीक है। एंथोसेरास ये भी आपका एक प्रकार का ब्रायोफाइटिक पौधा है, ठीक है, क्या है आपका? B R Y O bryo bryophytes है, ठीक है, क्या है? ब्रायोफाइट्स है, ठीक है, एंथोसिरोस, ठीक है। नॉस्टॉक की अगर हम बात करें तो नॉस्टॉक आपका क्या होता है, ठीक है, ये चिपचिपे एक कोशिकीय शैवाल का प्रकार प्रकार का होता है, ठीक है, क्या होता है ये? चिपचिपा एक कोशिकीय, कैसा होगा? एक कोशिकीय शैवाल का प्रकार होता है, ठीक है, क्या होता है? चिपचिपा एक कोशिकीय, ठीक है, यूनिसेलुलर शैवाल होता है आपका, ठीक है, नॉस्टॉक, जो कि कहाँ पाया जाता है? एंथोसेरोस की श्लेष्मीय गुहिकाओं में अधिकतर पाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कह रहा है किस ब्रायोफाइट में, ठीक है, क्या पूछ रहा है? किस ब्रायोफाइट में, किस ब्रायोफाइट में सूखाए की प्रत्येक कोशा में एक क्लोरोप्लास्ट और एक पायरिनॉइड होता है, ठीक है। तो इनमें से ऐसा कौन सा ब्रायोफाइट है निम्न में से जिसमें से प्रत्येक कोशा में, ठीक है, थैलस की प्रत्येक कोश में क्या पाया जाता है? एक आपका क्लोरोप्लास्ट होगा, दूसरा क्या होगा आपका? पायरिनॉइड होगा, ठीक है। तो आंसर आपका क्या क्या दे रखे हैं ऑप्शन? रिक्सिया है आपका, मर्केंशिया है आपका, थर्ड एंथोसिरोस है और फोर्थ आपका क्या है? पेलिया है, ठीक है। तो इनमें से कोई एक ऐसा है जो कहाँ, जिसमें क्या पाया जाता है? क्लोरोप्लास्ट तथा पायरिनॉइड, ठीक है। तो ये आपको बताना है, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा इसका, ठीक है। तो आंसर अगर आपने इसका एंथोसिरोस, ठीक है, सा वाला, ठीक है, अगर ये आपने आंसर किया है सा एंथोसिरोस, तो एकदम आपने सही आंसर किया है, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका? एंथोसिरोस हो जाएगा, ठीक है। तो ये एंथोसिरोस क्या है आपका? एक प्रकार का ब्रायोफाइट है, ठीक है, जिसकी सूखा है कि प्रत्येक कोशा में एक क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और एक ही आपका पायरिनॉइड पाया जाता है, ठीक है, क्लियर। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है निम्नलिखित में से किस ब्रायोफाइट थैलस के साथ नॉस्टॉक का सिम्बायोटिक यानी कि सहजीवी संबंध होता है? तो इनमें से ऐसा कौन सा ब्रायोफाइट थैलस ब्रायोफाइट थैलस है जिसके साथ क्या होता है भैया? नॉस्टॉक का सहजीवी संबंध, यानी कि दोनों एक दूसरे के साथ एक दूसरे पर डिपेंड रहते हैं और कोई किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? पहला आपका दिया है रिक्सिया, दूसरा फिर से दिया है एंथोसेरोस, थर्ड दिया आपका मर्केंशिया, फोर्थ आपका क्या है? पेलिया, ठीक है। तो इनमें से कोई एक सही आंसर होगा वो आपको छांट के बताना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा सेवंथ का? चलिए आंसर कीजिए सेवंथ का। चलिए तो सेवंथ का दोबारा से क्या हो जाएगा भाई? एंथोसिरोस, ठीक है, जो कि आपका क्या है? एक प्रकार का ब्रायोफाइट थैलस है जिसका नॉस्टॉक के साथ सीधा संबंध रहता है, ठीक है, क्या रहता है? सीधा संबंध रहता है, ठीक है। क्या है आपका? एंथोसिरोस, ठीक है।
दोनों एक दूसरे के साथ में क्या करते हैं, सहजीवी जीवन को जीते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है ऐसे ब्रायोफाइट का नाम लिखिए। क्या करना है, ऐसे ब्रायोफाइट का नाम बताना है जिसके थैलस में नॉस्टॉक पाया जाता है। तो अभी हमने ऊपर देखा था अभी किससे संबंध था नॉस्टॉक का, तो नॉस्टॉक किसके थैलस में पाया जाता है ये आपको बताना है, ठीक है। पहला है आपका रिक्सिया, दूसरा है मर्केंसिया, थर्ड है आपका एंथोसिरोस और फोर्थ आपका क्या है, स्फैग्नम, ठीक है, स्फैग्नम। तो इनमें से कौन सा ऐसा है जिसके, जिसमें क्या होता है, जिसके थैलस में नॉस्टॉक पाया जाता है, ये आपने बताना है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एंथोसिरोस, ठीक है। तो एंथोसिरोस आपका किसके थैलस में पाया जाता है भैया, ब्रायोफाइट के थैलस में, ठीक है, नॉस्टॉक पाया जाता है, ठीक है। ब्रायोफाइटा आपका क्या है, एंथोसिरोस एक तरह का ब्रायोफाइट है जिसके थैलस में आपका नॉस्टॉक पाया जाता है, ठीक है। एंथोसिरोस का एक तरह का ब्रायोफाइट है, उसके थैलस में नॉस्टॉक पाया जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, उस ब्रायोफाइट का नाम लिखिए जिसके जिसके स्पोरोफाइट में रंध्र होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, स्पोर्स या रंध्र होते हैं, उस ब्रायोफाइट का नाम बताना आपको। तो मार्केंसिया प्रजाति हो जाएगा, दूसरा है पोगोनेटम प्रजाति, तीसरा है पेलिया प्रजाति और फोर्थ क्या है आपका रिक्सिया प्रजाति, ठीक है। तो चार हैं, चारों आपके क्या है ब्रायोफाइट्स हैं। इनमें से कोई एक ऐसा होगा जिसके स्पोरोफाइट में, किसमें, स्पोरोफाइट बोले तो बीजाणुद्भिद, क्या कहते हैं स्पोरोफाइट को, बीजाणुद्भिद, ठीक है। बीजाणुद्भिद में क्या पाए जाते हैं, स्पोर्स या रंध्र पाए जाते हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नौ का, क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका, नौ का आंसर हो जाएगा पोगोनेटम। क्या है आपका, पोगोनेटम। क्या है, एक ब्रायोफाइट की ऐसी प्रजाति है जिसके स्पोरोफाइट में यानी कि बीजाणुद्भिद में आपके रंध्र पाए जाते हैं, स्टोमेटा पाए जाते हैं, ठीक है। क्या पाए जाते हैं, स्टोमेटा पाए जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है रिक्सिया की किस जाति में मध्य सिरा का अभाव होता है, ठीक है, मध्य सिरा का अभाव होता है किसमें, रिक्सिया की कौन सी जाति है जिसमें मध्य सिरा नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो ये आपने बताना है। पहला दे रखा है रिक्सिया क्रिस्टेल क्रिस्टेलिना, दूसरा है रिक्सिया प्लूटेंस, ठीक है, रिक्सिया प्लूटेंस, थर्ड आपका है रिक्सिया हिमालयंस, ठीक है, रिक्सिया हिमालयंसिस, एंड फोर्थ आपका है रिक्सिया डिस्कलर, ठीक है। तो ये चारों में से कोई एक ऐसा है जिसमें क्या होगा भाई, मध्य शिरा का अभाव होगा या नहीं पाया जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। चलिए आंसर कीजिए, आंसर क्या हो जाएगा आपका इसका।
तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। क्या हो जाएगा? बी। अगर आपने आंसर बी किया है तो बिल्कुल सही किया है। क्या है? रिक्सिया प्लूटेंस। क्या है आपका? रिक्सिया प्लूटेंस, ठीक है। रिक्सिया की एक ऐसी जाति है जिसमें क्या होता है अभी? मध्य शिरा अब्सेंट रहता है, ठीक है। मध्य शिरा कैसा रहता है? अब्सेंट रहता है, ठीक है। Question number ten eleven sorry, कह रहा है स्यूडो इलेटर्स होते हैं, ठीक है। स्यूडो इलेटर्स क्या होते हैं ये आपको बताना है। तो इनमें से क्या होगा? रिक्सिया एसपी, ये क्या है आपकी? एसपी एक जाति है रिक्सिया की, ठीक है। दूसरा मर्केंशिया एसपी, ये भी क्या है? इसकी एक जाति है। थर्ड क्या है आपका? पोगोनेटम, ठीक है। क्या है? पोगोनेटम। एंड फोर्थ क्या है आपका? एंथोसिरोस, ठीक है। तो इनमें से कोई एक ऐसा है जो इलेटर्स बनाता है, ठीक है। क्या होते हैं इलेटर्स, ठीक है, तो ये आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर अगर आपने इसका दा किया है, ठीक है, क्या किया है आंसर? अगर आपने इसका दा लगाया है तो सही लगाया, क्या हो जाएगा? एंथोसिरोस एसपी, ठीक है। क्या है? एंथोसिरोस एसपी, ठीक है, जो कि आपका क्या है? एक ब्रायोफाइटिक जाति है, ठीक है, ब्रायोफाइटिक पौधे की जाति है। इसमें ये क्या होते हैं आपके? स्यूडो इलेटर्स, ठीक है। क्या होते हैं आपके? स्यूडो इलेटर्स, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रायोफाइट मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाता है, ठीक है, मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाता है, ऐसा कौन सा है, ठीक है, मिट्टी की फर्टिलिटी को बढ़ाता है। क्या रिक्सिया है या मर्केंशिया है या एंथोसिरोस है या पेलिया है, ठीक है। आंसर कीजिए, इनमें से कौन सा आंसर हो जाएगा आपका? चारों में से कोई एक सही है जो मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ाता है, ठीक है। चलिए आंसर इसका क्या हो जाएगा? एंथोसिरोस, ठीक है। सा अगर आपने लगाया है तो बिल्कुल सही लगाया है। तो एंथोसिरोस आपका ऐसा ब्रायोफाइट है जो क्या करता है? मिट्टी की उर्वरक क्षमता को क्या करता है? बढ़ाता है, ठीक है। मिट्टी को, मिट्टी, मिट्टी की फर्टिलिटी क्षमता को क्या करता है? ये बढ़ाता है, इंक्रीज करता है, ठीक है। जिससे कि जहाँ ये होगा वहाँ क्या करेगा? मिट्टी की उर्वरा क्षमता बढ़ जाएगी और उसमें फसलें आपकी अच्छी होने लगेंगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पूछ कह रहा है, क्या कह रहा है? किस ब्रायोफाइट में कोलुमेला उपस्थित होते हैं? ऐसा कौन सा ब्रायोफाइटा है जिसमें आपके कोलुमेला उपस्थित होते हैं, ठीक है, ये आपको बताना है, ठीक है। कोलुमेला किसमें आपके प्रेजेंट होते हैं? क्या रिक्सिया के थैलस में होते हैं या मर्केंशिया के थैलस में होते हैं या एंथोसिरोस के थैलस में होते हैं, कैप्सूल में होते हैं, या आपके पेलिया स्पोरोफाइट, ठीक है। तो इनमें से एक कोई ऐसा है जिसमें क्या होंगे? कैप कोलुमेला प्रेजेंट होंगे, ठीक है, किसी के कैप्सूल में, तो वो आपको बताना है। चलिए आंसर इसका हो जाएगा सा, क्या हो जाएगा? सा, एंथोसिरोस के कैप्सूल में, ठीक है, एंथोसिरोस के कैप्सूल में कोलुमेला पाए जाते हैं, ठीक है। तो हमने पढ़ा था एंथोसिरोस को पढ़ते समय कुछ इस तरह का हमने पढ़ा था, इसका स्ट्रक्चर होता है कुछ इस तरह का, ऐसे हमने पढ़ा था, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप में अगर आपने एंथोसिरोस पढ़ा होगा तो उसकी संरचना कुछ इस तरह से थी, ठीक है, कुछ इस तरह से ऐसे बटा हुआ था ये दो टीयर्स में, जहाँ आपका कुछ इस तरह की सेल्स पाई जा रही थी, ठीक है। तो यही आपके क्या होते हैं, यही होते हैं आपके कॉलुमेला, ये होते हैं आपके कॉलुमेला, ठीक है, किसमें, एंथोसिरोस में, ठीक है, एंथोसिरोस के कैप्सूल में कॉलुमेला आपके प्रेजेंट रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, किस ब्रायोफाइट का स्पोरोफाइट हॉर्न के आकार का होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, हॉर्न के आकार का, ठीक है, पूछा जाता है मोस्टली किस ब्रायोफाइट का स्पोरोफाइट यानी कि बीजाणुद्भिद क्या होता है, बीजाणुद्भिद, बीजाणुद्भिद यानी कि जो स्पोर बनता है वो हॉर्न के आकार का कौन से ब्रायोफाइट का होता है, क्या रिक्सिया का होता है, या मर्केंशिया का होता है, या एंथेसिरोस का होता है, या पेलिया का होता है, ठीक है, इनमें से कोई एक सही आंसर है वो आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर कीजिए इसका कौन सा हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 14 का, क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर कौन सा हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इसका सा, ठीक है, क्या हो जाएगा सा, एंथोसिरोस, ठीक है। तो एंथोसिरोस आपका एक तरह का ऐसा ब्रायोफाइट है जिसमें स्पोरोफाइट का जो फॉर्मेशन होता है वो किसकी तरह होता है, हॉर्न के समान होता है, ठीक है, किसकी तरह होता है, हॉर्न के समान होता है, ठीक है, या हॉर्न के आकार का होता है। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा हॉर्न वर्ट, वर्ट है, क्या है, हॉर्न वर्ट आपका क्या है ये आपको बताना है, ठीक है। तो पहला क्या कारा हॉर्न वर्ट है, क्या एंथोसिरोस आपका हॉर्न वर्ट है, या पॉलीस्फोनिया आपका हॉर्न वर्ट है, या पेलिया, ठीक है। तो इनमें से कोई एक हॉर्न वर्ट है वो आपको बताना है, ठीक है। तो हॉर्न वर्ट आपका कौन सा हो जाएगा, अभी हमने देखा था कि स्पोरोफाइट किसकी तरह बना रहा है, हॉर्न की तरह, कौन बना रहा है, एंथोसिरोस, ठीक है। तो यहीं से हॉर्न वर्ट भी आपका क्या कहलाएगा, एंथोसिरोस। तो इस आधार पर आंसर क्या हो जाएगा आपका, बा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने बा लगाया है तो बिल्कुल सही लगाया है, ठीक है, एंथोसिरोस हॉर्न वर्ट कहलाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16, ब्रायोफाइट्स में स्पोर मदर सेल होती है, ठीक है, ब्रायोफाइट्स में स्पोर मदर सेल होती है, ये कौन सी होती है, ठीक है। बीजाणु क्या कहते हैं इसको, बीजाणु, बीजाणु मात्र कोशिका कौन सी होती है ये बताना, ठीक है। तो बीजाणु मात्र कोशिका ब्रायोफाइट में कौन सी होती है, कैसी होती है, हैप्लाइड होती है, या डिप्लाइड होती है, या ट्रिप्लाइड होती है, या टेट्राइड होती है, ठीक है। हैप्लाइड का मीन्स होता है कि अगुणित, ठीक है, केवल एन प्रकार के उसमें जो है क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं। डिप्लॉयड मीन्स टू एन होता है, यानी कि ये कैसा होता है, दो गुणित होगा, ठीक है। ट्रिप्लाइड मीन्स इसमें क्या होगा, थ्री एन होंगे, ठीक है, इसको त्रिगुणित कहते हैं। इसमें क्या होगा, फोर एन होंगे, ठीक है, जिसे ट्रिप।
टे, टेट्राप्लॉइड कहते हैं, ठीक है। तो इसमें से बताना है कि जो आपका ब्रायोफाइट में स्पोर मदर सेल होता है या बीजाणु मातृ कोशिका होती है वो कैसी होती है, ठीक है। आपका अगुणित होता है, द्विगुणित, त्रिगुणित और टेट्राइड, ठीक है। <clears throat> तो ब्रायोफाइट में मदर स्पोर सेल कैसी होगी आपकी भैया, डिप्लॉयड होती है। कैसी होती है आपकी, डिप्लॉयड होती है, ठीक है। कैसी होती है, डिप्लॉयड या द्विगुणित होती है, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है, जो कि लास्ट क्वेश्चन है यूनिट वन का, ठीक है। किसका, यूनिट वन का कौन सा है, लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। कह रहा है एंथोसिरोस में स्पोर बनाने वाली भित्ति पैदा होती है। एंथोसिरोस आपका क्या है, एक प्रकार, एक प्रकार का ब्रायोफाइट है। क्या है आपका, बीपी है, ठीक है, ब्रायोफाइट है। तो इसमें, इसमें क्या कह रहा है, स्पोर बनाने वाली, ठीक है, कौन सी, स्पोर या बीजाणु बनाने वाली, ठीक है, बीजाणु बनाने वाली भित्ति पैदा होती है। क्या एंडोथीसियम से होती है, या आपका काल्यूमेला से होती है, या आपका एम्फीथीसियस से होती है, या आपका सीटा से होती है। तो इनमें से कोई एक आंसर सही है वो आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर एंथोसिरोस में स्पोर बनाने वाली भित्ति पैदा होती है आपकी किससे, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, सा हो जाएगा, ठीक है। क्या है, एम्फीथीसियम से, ठीक है। तो एम्फीथीसियम क्या करता है, क्या करता है, एक झिल्ली को पैदा करता है जिसमें आपका क्या बनता है, स्पोर बनते हैं, ठीक है। एम्फ-, एम्फीथीसियम क्या करता है, एक झिल्ली उत्पन्न करता है जिसमें आपके छोटे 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 स्पोर्स बनते हैं, ठीक है। क्या बनते हैं, स्पोर्स बनते हैं, ठीक है, जिन्हें हम बीजाणु कहते हैं, ठीक है। यूनिट वन आपके सेवनटीन क्वेश्चन थे, ठीक है, एक एक करके हमने डिस्कस करा है, ठीक है, आपने भी पढ़ा होगा। देखिए कितने आपने आंसर सही करे हैं, ठीक है, कितने आपने सत्रह में से कितने ऐसे आंसर हैं जो आपने बिल्कुल सही करे हैं, ठीक है। तो यूनिट वन आपका कंप्लीट हो गया। मिलते हैं अगले वीडियो में सेकंड यूनिट के साथ, ठीक है। तब तक बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.